Hello everyone and welcome back once again in another session of summaries. देखिए, आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो class 11 की English की जो Hornbill book है उसमें एक चैप्टर है The Browning Version. आज हम इस चैप्टर की समरी डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, बिफोर मूविंग ऑन मैं एक छोटी सी डिस्कशन आपके साथ करना चाहूंगी ताकि हमें ये पता चले कि इस चैप्टर का नाम आखिर ये Browning Version क्यों दिया गया है। रॉबर्ट ब्राउनिंग नाम के एक English पोएट एंड ड्रामेटिस्ट हुए हैं जिनकी जो राइटिंग्स बेसिकली हुआ करती थी वो आयरनिकल सिचुएशंस को प्रेजेंट करती थी। मतलब एक पहलू कुछ और बताता है लेकिन दूसरा पहलू कुछ और बताता है। तो कुछ इसी तरीके से ये जो चैप्टर हमें दिया गया है वो दो पहलुओं को दर्शा रहा है कि एक्चुअली स्टोरी कुछ और कह रही है, लेकिन अगर हम in deep depth in deep deep sense meaning देखें तो कुछ और ही उभर कर आता है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं इसकी इंट्रोडक्शन और फिर देखेंगे, फिर पता लगाएंगे कि क्यों वाकई में इसे आयरनिकल लेते हुए Browning Version नाम दिया गया है। The chapter is an extract from the play The Browning Version written by Terence Rattigan. ये आपको ऑथर का नाम, राइटर का नाम बताया हुआ है। टेरेंस रेटिगन के ही एक प्ले जिसका ओरिजिनल नेम भी The Browning Version ही था, उसमें से ही इस चैप्टर को सिर्फ एक एक्सट्रैक्ट की फॉर्म में लिया गया है। मतलब ये प्ले पूरा प्ले नहीं है, इसका कुछ ही भाग है। It is a one act play set in a British school. अब कहां पर प्लॉट किया गया है, कहां पर ये एक तरीके से हम जैसे कहते हैं ना कि मूवी को पिक्चराइज किया गया है, तो ये प्ले का सीन कहाँ का है ये आपको बता दिया गया है कि ये एक ब्रिटिश स्कूल का प्ले है जिसमें हैविंग टैपलो जो कि एक 16 साल का स्टूडेंट है, फ्रैंक जो कि एक यंग टीचर है, मिस्टर क्रॉकर हैरिस जो कि एक मिडल एज्ड टीचर है, और मिली जो कि मिसेस क्रॉकर हैरिस हैं, मतलब क्रॉकर हैरिस की वाइफ हैं, ये as a main characters role play कर रहे हैं। एक और चीज मैं आपको यहीं पर क्लियर कर देना चाहूंगी कि हमें इस चैप्टर में टैपलो, फ्रैंक और मिली का योगदान देखने को मिला है। मिस्टर क्रॉकर हैरिस जो हैं वो फिजिकली खुद प्रेजेंट नहीं रहे हैं, लेकिन जो बातें हैं वो सारी इनके ही आसपास घूमती हैं। तो चलिए अब पढ़ते हैं description about the text.
तो देखो क्या है, इन दी बिगनिंग यानी कि स्टार्टिंग में, शुरुआत में, Taplow has been waiting for Mister Crocker Harris who has not yet arrived. तो जो टैपलो है, मतलब वो जो 16 साल का स्टूडेंट है, वो वेट कर रहा है मिस्टर क्रॉकर हैरिस का, और हमें पता है कि वो एक टीचर है, तो दैट मीन्स वो टैपलो के भी टीचर हैं, वो अभी आए नहीं है, वो उनकी वेट कर रहा है। इन दी मीन टाइम, तो इस दौरान ही मीट्स फ्रैंक, तो वो किससे मिलता है? फ्रैंक से मिलता है, जो कि एक यंग टीचर है, and starts conversing with him, तो उनसे बातचीत करने लग जाता है। Frank enquires him about the reason of coming to the school, तो वो पूछते हैं कि टैपलो से कि तुम क्यों आए हो स्कूल, क्या कारण है स्कूल आने का। Taplow replies that he has come to do some extra work at the orders of his master Mister Harris. तो टैपलो ये बताता है कि मुझे मिस्टर हैरिस ने कुछ एक्स्ट्रा वर्क देना है या दिया है, तो इसलिए उनके कहने पर मैं यहाँ आया हूँ। And he hopes to get the remove. Now what do we mean by remove? Remove actually passing certificate को इंडिकेट किया गया है इस चैप्टर में कि उसे पासिंग सर्टिफिकेट चाहिए था अपने टीचर से, इसलिए वो अपने टीचर के कहने पर एक्स्ट्रा काम करने आया है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको क्लैरिफाई करना चाहूंगी, क्योंकि वो टैपलो कुछ दिनों से बीमार चल रहा था, स्कूल आ नहीं पाया था, तो उसे ये था कि कहीं मेरे टीचर मेरे ना आने की वजह से, मेरे एब्सेंट होने की वजह से मार्क्स ना कट कर लें, तो इसलिए होता है ना कि बच्चे बटरिंग एंड ऑल दैट करते हैं, टीचर का कहना मानते हैं कि हाँ हम आपका ये काम करने के लिए भी तैयार हैं, ये काम कर देंगे, वो काम कर देंगे, हमें काम दो। तो यहाँ पर ऐसा कुछ कंसेप्ट प्रेजेंट किया गया है कि टैपलो जो है सर्टिफिकेट में गुड मार्क्स या सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए अपने टीचर को, एक्चुअली हम कहेंगे अपने मास्टर को सेटिस्फाई कर कर अपना रिमूव हासिल करने के लिए, पासिंग सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए एक्स्ट्रा वर्क करने के लिए तैयार हो जाता है और स्कूल में आता है। ठीक है, फिर क्या होता है, ही टेल्स फ्रैंक, अब क्योंकि क्रॉकर हैरिस तो आई नहीं है, तो he tells Frank that his master does not tell the results till the last moment. तो आखिरी पल तक जो उसके टीचर है ना, यानी कि वो मिस्टर क्रॉकर हैरिस की बात अब यहाँ पर कर रहा है कि फ्रैंक को बता रहा है कि वो ना एंड मोमेंट तक भी रिजल्ट्स डिक्लेयर नहीं करते हैं। जैसे होता है ना थर्टी फर्स्ट मार्च को आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा, तो mister Crocker Harris thirty first March को ही मार्क्स डिस्क्लोज करेंगे, उससे पहले किसी भी स्टूडेंट को वो बिल्कुल भी कोई भी मार्क्स डिस्क्लोज नहीं करेंगे। तो दैट मीन्स यहाँ पर ये शो होता है कि जो मिस्टर क्रॉकर हैरिस हैं वो कितने ज्यादा स्ट्रिक्ट और एक तरीके से डिसिप्लिन को फॉलो करने वाले टीचर हैं। He is the only one who follows this rule. वही सिर्फ ये रूल फॉलो करते हैं और कोई टीचर नहीं करता है। तो Taplow hopes to opt for science in the next term if his result is favourable. अब यहाँ पर ये भी बात आपको बताई जा रही है कि टैपलो जो है वो ये उम्मीद लगा रहा है कि मतलब मुझे अगर मेरा पासिंग सर्टिफिकेट अच्छे से मिल गया तो मैं नेक्स्ट टर्म में साइंस एज अ सब्जेक्ट रखूँगा, अगर मेरा रिजल्ट फेवरेबल आता है, अच्छा आता है, पॉजिटिव आता है तो ठीक है। अब जैसे फ्रैंक और टैपलो के बीच में डिस्कशन चल रही है उस हिसाब से हमें बीच में ये भी पता चलता है कि वो किसी बुक की बात करता है, तो क्या कहता है वो उस बुक के बारे में। He remarks the book Agamemnon written by Aeschylus as muck. देखो मक का मतलब यहाँ पर हम कहेंगे यूजलेस से। तो यहाँ पर बेसिकली जो फ्रैंक के साथ टैपलो बातचीत कर रहा है तो उसमें वो क्या बताता है कि मुझे ये जो पर्टिकुलर बुक है ना वो बिल्कुल ही बेकार लगती है, यूजलेस लगती है। अब मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगी कि क्यों इस बुक का यहाँ पर जिक्र आया है इस चैप्टर में, क्योंकि जो रॉबर्ट ब्राउनिंग की आयरनिकल थीम्स का जिक्र मैंने आपको अर्लियर दिया है, वही कुछ चीज जो है वो इस बुक में भी हमें झलक देखने को मिलती है। एक्चुअली ये एक ग्रीक राइटर हैं जिन्होंने वो ग्रीक प्ले लिखा है, जो बुक लिखी है उसमें ऐसा कुछ जिक्र है कि हस्बैंड का वाइफ के द्वारा ही मर्डर कर दिया जाता है। तो एक्चुअली हो गया ना कॉन्ट्राडिक्टरी आयरनिकल कंसेप्ट ही कि नॉर्मली तो हम ये सोचते हैं कि एक कपल के बीच में बहुत ही लव होता है, केयर होता है, अफेक्शन होता है, लेकिन इस प्ले में कुछ और ही उभर कर आया, इस बुक के थ्रू कुछ और ही उभर के आया। तो इसलिए जो टैपलो था उसने इसे एक यूजलेस सॉर्ट ऑफ बुक करार किया, लेकिन जो फ्रैंक है he doesn't seem to agree, वो इस बात से सहमत नहीं होता है। तो आगे हमें फर्दर क्या पता चलता है, it is clear from their conversation, उनकी बातचीत से हमें क्या क्लियर होता है that Taplow does not like his master, और उसके मास्टर कौन है, क्रॉकर हैरिस। तो वो पसंद नहीं करता है अपने टीचर को। He often calls him the croc which is the short form of crocodile. तो वो अपने टीचर को द क्रॉक कहकर पुकारता है, इंडिकेट करता है। He imitates his master's voice, तो वो मिमिक्री भी करता है अपने मास्टर की आवाज की। किसके सामने करता है, इन फ्रंट ऑफ फ्रैंक। ठीक है, फ्रैंक उसे रोकता नहीं है, फ्रैंक के सामने वो इस, ये सब काम कर रहा है, क्रॉक भी कहकर बुला रहा है और वॉइस भी मिमिक कर रहा है। He says that his master is hardly a human.
He has no feelings, he is a strange person. तो वो ये सब बातें अपने मास्टर के बारे में, क्रॉकर हैरिस के बारे में फ्रैंक से करता है। क्या कहता है कि मेरा मास्टर जो है वो बिल्कुल भी इंसान के लायक नहीं है, मतलब बहुत ही ज्यादा हार्ड है, एक तरीके से बहुत ही ज्यादा रूड है, स्ट्रिक्ट है, कोई फीलिंग्स नहीं है और बहुत ही अजीब से व्यक्ति हैं। अब देखो यहाँ पर क्या है। Taplow tells Frank about the incident of making a joke in the class by Crocker Harris. He tells nobody laughed, but he did out of politeness to his master. अब टैपलो जो है ना वो फ्रैंक को एक इंसिडेंट बता रहा है, एक बात बता रहा है एक दिन की कि क्रॉकर हैरिस ने क्लास में कोई जोक सुनाया था लेकिन कोई भी नहीं हंसा था, लेकिन वो अपने टीचर का दिल रखने के लिए कह दो, पोलाइटनेस के चलते हुए वो हंसा था और कोई नहीं हंसा था, ठीक है। जिसके चलते हुए बाद में क्रॉकर हैरिस ने उसे ये भी कहा था टैपलो को कि सारी क्लास में अब तुम ये जोक भी समझाओगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हुआ था, Frank seems to encourage Taplow's comments on Crocker Harris. तो वो जो फ्रैंक था ना वो बार बार टैपलो को एनकरेज कर रहा था और ज्यादा प्रेरित कर रहा था कि हाँ वो क्रॉकर हैरिस के रिगार्डिंग बोले और बोले और बताए कि वो किस तरीके का है, क्या करता है, क्या नहीं करते हैं। तो इस तरीके की एक जेलसी वाली फीलिंग जो थी वो यहाँ पर देखने को मिली। प्लस हमने ये भी देखा था लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन अगर आपने सुनी है तो, कि वो उस जोक को भी रिपीट करने के लिए टैपलो को कह रहा था, लेकिन जिस वक्त वो कह रहा था ना, सडनली अचानक से क्या हुआ था, उस वक्त मिली एंटर कर जाती है। मतलब मिली कौन है, मिसेस क्रॉकर हैरिस। तो क्रॉकर हैरिस की वाइफ एंटर कर जाती हैं तो वो एकदम से चुप कर जाते हैं। तो फिर क्या होता है, She tells Taplow that her husband will not come for some time. तो जो मिली है वो आकर क्या बताती है कि मेरे हस्बैंड जो हैं वो अभी कुछ टाइम पीरियड के लिए आ नहीं पाएंगे, वो कहीं और बिजी हैं। He is at the bursar, जो कि बेसिकली हम कह सकते हैं कि जो एक फाइनेंस डिपार्टमेंट को संभालते हैं, लाइक स्कूल की ट्यूशन फीस वगैरह कलेक्ट करते हैं, इकट्ठे करते हैं, तो हम उस इंडिविजुअल को बर्सर कह देते हैं। तो वो वहां बिजी हैं तो वो आ नहीं सकते हैं। She says that he can go if he wants to go. तो वो क्या कहती है कि अगर वो जाना चाहता है, यानी कि टैपलो अगर जाना चाहता है तो वो जा सकता है, but Taplow refuses to go, लेकिन वो मना कर देता है। अब वो क्यों मना करता है, देखो यहीं से बात उभर कर आती है कि वो अपने टीचर की कही हुई बात का, बात को मतलब टाल नहीं सकता है। उसे बुलाया था तो वो चाहता है कि मेरे टीचर ने जो मुझे काम दिया है मैं वो काम पूरा करूं, लेकिन क्योंकि टीचर मौजूद नहीं होते हैं तो वो इस तरीके की प्रॉब्लम में फंस जाता है। फिर क्या होता है, then Milly sends him to the chemist shop to bring medicine for her. तो मिली कहती है कि मतलब जब वो रिफ्यूज करता है तो मिली को पता चल जाता है कि वो अपने टीचर को डिसओबे नहीं करना चाहता था, इसलिए मिली कहती है कि वो वरी मत करे, उसे कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो वो उसे एक पर्टिकुलर प्रिस्क्रिप्शन स्लिप देते हुए कहती है कि केमिस्ट शॉप से जाओ और मेडिसिन लेकर आओ। तो बेसिकली जो हमारा ये प्ले है, क्योंकि मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि एक बिग प्ले में से ये एक सिर्फ एक एक्सट्रैक्ट की फॉर्म में लिया गया है, तो इसका एक पर्टिकुलर एंड नहीं हमें मिल पाता। प्ले जो है वो यहीं पर खत्म हो जाता है कि जब वो प्रिस्क्रिप्शन लेकर टैपलो वहाँ से निकल जाता है। तो play ends as Taplow goes towards the door. तो जब वो वहाँ से चला जाता है तो प्ले भी वहाँ पर खत्म हो जाता है। लेकिन हम बेसिकली इस ब्रिटिश स्कूल में हुए इस पर्टिकुलर इंटरेक्शन फ्रैंक, टैपलो और मिली, इनके बीच में हुई इंटरेक्शन के बेसिस पर जो मिस्टर क्रॉकर हैरिस को लेकर जो पॉइंट्स हैं, जो परसेप्शंस हैं टैपलो की, वो निकल कर आती हैं, वो उभर कर आती हैं, उसे हम अगर ब्राउनिंग वर्जन के अकॉर्डिंगली, रॉबर्ट ब्राउनिंग की थीम के अकॉर्डिंगली कंक्लूड करें तो बेसिकली देखो क्या पॉइंट्स निकल कर आते हैं। So what we can conclude, this play actually presents the relationship between a student and a teacher. Based on the themes of Robert Browning's writing, it expresses an ironical situation. अब क्या आयरनिकल सिचुएशन प्रेजेंट हो रही है? Where on one side the student dislikes his master, on the other hand shows care and dedication towards his teacher also. तो मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत ही आसानी से ये समझ में आ गया कि एक साइड पर तो वो अपने टीचर को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है, लेकिन दूसरी साइड पर केयर भी शो कर रहा है, जोक सुना, हंसा, और टीचर की कही हुई बात को टालना नहीं चाहता, तो इसलिए जाने से भी मना कर रहा है, हिचकिचा रहा है, तो डेडिकेशन भी अपने टीचर को लेकर वो शो कर रहा था। तो मुझे उम्मीद है कि यहाँ पर जो हमारी ये समरी खत्म होती है, आपको ब्राउनिंग वर्जन का कंसेप्ट बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर हुआ, बहुत ही अच्छे से समझ में आया। काइंडली डू सम ऑनर्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। वीडियोस को लाइक करना, शेयर करना, अपने व्यूज कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much for watching the videos and have a nice day.